नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग निर्देशांक ज्यामिति के ऊपर कुछ प्रश्नों का हल कर लें और ये प्रश्न परीक्षा के दृष्टिकोण से भी और विषय को अच्छे से समझने के लिए भी काफी जरूरी हैं। तो आइए यहाँ पे पहला प्रश्न देखते हैं। यदि बिंदु ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है, इसी क्रम में है, तो P का मान ज्ञात करिए। तो चलिए आइए पहले मैं एक इस तरीके का समांतर चतुर्भुज बना लेती हूँ और यहाँ पे आपसे ये कहा गया है कि इस क्रम में ही हमें लेना है, तो इसलिए मैंने इस क्रम में इसको यहाँ बना लिया। अब आपसे ये पूछा गया है कि P का मान ज्ञात करिए और P आप देखें तो यहाँ पे जो C है उसका भुज है। अब यहाँ पे हम क्या इस्तेमाल करेंगे, तो यहाँ पे हम काफी एक विशेष बात इस्तेमाल करेंगे जो कि समांतर चतुर्भुज की होती है, वो ये कि इसके जो भी विकर्ण होते हैं वो क्या करते हैं, वो एक दूसरे को द्विभाजित करते हैं। और इस बात को हम ये कहेंगे कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण जो हैं वो परस्पर स्वयं द्विभाजित करते हैं। तो इसका ये आशय हुआ कि इन दोनों का जो अर्धक है वो एक ही बिंदु होगा और इसलिए अगर हम अर्धक निकालें या फिर हम कह लें मध्य बिंदु निकालें AC का जो कि एक विकर्ण है और मध्य बिंदु निकालें BD का जो कि एक विकर्ण है वो एक ही बिंदु आएगा। यानी अगर हम ये कर लें कि विकर्ण AC के मध्य बिंदु के निर्देशांक विकर्ण BD के मध्य बिंदु के निर्देशांक के बराबर होंगे। और अब हमें क्या करना है, विकर्ण AC के मध्य बिंदु के निर्देशांक निकालने हैं। और मध्य बिंदु के निर्देशांक हम किस तरह से परिभाषित करते हैं, तो हमारे पास सूत्र है कि अगर कोई हमारे पास बिंदु है जो कि मध्य बिंदु है तो उसके निर्देशांक हो जाएंगे क्या, दोनों ही जो उसके सिरे हैं उनके आप भुज के निर्दे जो भुज के मान हैं उनका योगफल लेके दो से भाग कर दीजिए और आपके जो कोटि के भी मान हैं उनका भी योगफल करके दो से भाग कर दीजिए। तो चलिए आइए अब हम ये काम करते हैं ए और सी के मध्य बिंदु निकालने के लिए। तो हमें ए का x निर्देशांक एक दिया है, सी का x निर्देशांक p दिया है। फिर हम अगर यहाँ पे y की बात करें तो, तो a का y निर्देशांक माइनस टू दिया है और c का y निर्देशांक टू दिया है, तो मध्य बिंदु ये हो गया। और अब हमें विकर्ण BD का मध्य बिंदु निकालना है, तो BD का x निर्देशांक टू है और D का x निर्देशांक माइनस फोर है, तो इस तरह से मध्य बिंदु के निर्देशांक आ गए। और अब हम अगर y निर्देशांक निकालें तो तीन माइनस तीन बटे दो आ जाएगा। तो चूंकि आपको यहाँ पे P जो है वो x निर्देशांक में ही मिल रहा है, तो आइए सिर्फ हम इसको और इसको बराबर करके एक समीकरण बना लें। तो एक और P का योगफल बटे दो बराबर हो जाएगा माइनस दो बटे दो। अगर पूरे समीकरण में हम दो से गुणनफल कर लें तो एक प्लस टी का मान, P का मान माइनस दो आ जाएगा। अगर हम दोनों तरफ एक को घटा दें तो माइनस दो माइनस एक जो कि माइनस तीन आ गया। और इस प्रकार हमें यहाँ पे उत्तर मिल गया कि P का मान माइनस तीन ही होगा। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। यदि P के निर्देशांक जो कि दिए गए हैं बिंदुओं चार कॉमा माइनस तीन और आठ कॉमा पांच को जोड़ने वाली रेखाखंड को आंतरिक रूप से तीन और एक के अनुपात में विभाजित करता है तो P का मान ज्ञात कीजिए। तो ये प्रश्न क्योंकि हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें अनुपात दिया था तो किस पे आधारित है, ये आधारित है विभाजन सूत्र पे। तो आइए हम यहाँ पे पहले बिंदु ले लें जो कि दो सिरे हमें बताए गए हैं, एक है चार कॉमा माइनस तीन और दूसरा है आठ कॉमा पांच। और यहाँ पे जो हमें बिंदु दिया गया है जो कि तीन और एक के अनुपात में इस रेखा को बांट रहा है, विभाजित कर रहा है, वो है P और उसके जो हमारे पास निर्देशांक हैं वो है सेवन कॉमा पी और हमें यहाँ पे p का जो मान है वो ज्ञात करना है। तो हमें प्रश्न क्या दिया गया कि अगर p का मान है सेवन कॉमा पी तो हमें बिंदुओं फोर कॉमा माइनस थ्री और एट कॉमा फाइव को जोड़ने वाली रेखाखंड को अगर ये आंतरिक रूप से थ्री इज टू वन के रेशियो में विभाजित करता है तो p का मान ज्ञात करें। अब यहाँ पे एक काफी अच्छी बात है सोचने वाली ये कि जो हमारे पास यहाँ पे चर पद है यानी p, वो जो है इस बिंदु का कौन सा निर्देशांक, y निर्देशांक। तो हम ऐसा करेंगे कि सिर्फ y निर्देशांक के लिए ही समीकरण बनाएँगे और इस बिंदु का जो y निर्देशांक है उसका हम मान इन दोनों बिंदुओं और इस अनुपात के लिए कैसे निकालेंगे। आप तीन का गुणनफल करें पांच से, एक का गुणनफल करें माइनस तीन से और इसे भाग दे दें तीन प्लस एक से, तो हमारे पास आ जाएगा पंद्रह माइनस तीन बटे चार, जो कि हो जाएगा बारह बटे चार, जो कि है तीन। और यहाँ पे जो सूत्र का मैंने प्रयोग किया आप अच्छे से समझ ही गए होंगे कि ऐसे बिंदु के जो y निर्देशांक हैं वो क्या हो जाते हैं, m के साथ में हम ले लें y2, n के साथ में हम ले लें y1 और इसका हम जो है भाग कर दें m प्लस एन से। तो इसलिए मैंने यहाँ पे वज्र गुणन करा एक तरीके से कि इस तीन का गुणन हुआ पांच से और एक का गुणन हुआ माइनस तीन से, जो भी हमारे पास योगफल आया उसको हमें भाग दिया तीन प्लस एक से और इस तरह से हमें p का मान तीन मिल गया। चलिए आइए अगला प्रश्न देखते हैं। बिंदुओं a cos x plus b sin x comma zero और zero comma a sin x minus b cos x के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। तो ये प्रश्न तो बिल्कुल सीधा प्रश्न है और यहाँ पे हमें दूरी सूत्र का प्रयोग करना है। तो अगर हमारे पास कोई दो बिंदुओं दी जाती हैं जिनके निर्देशांक x1, y1, x2, y2 हैं, तो उनके बीच की दूरी का लिए हमारे पास सूत्र जो उपलब्ध है वो है ये कि आप उनके x निर्देशांकों के बीच में जो भी अंतर है उसका वर्ग ले लें, y निर्देशांकों के बीच में जो भी अंतर है उसका वर्ग ले लें और जो योगफल आए उसका वर्गमूल ले लें। तो चलिए आइए बस यहाँ पे हम मान रख देते हैं। तो पहला हो गया x1, वो हो जाएगा a cos x plus b sin x और इसके लिए आपका x निर्देशांक शून्य है, तो अगर हम इसमें से शून्य घटाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए उसको मैंने नहीं लिखा। फिर आप y1 जो शून्य है उसमें से आपको ये घटाना है, तो a sin x घटा दिया और b cos x भी घटा दिया, तो दोनों के चिन्ह जो है वो सिर्फ यहाँ पे बदल गए।
तो चलिए आइए अब हम इसको हल करने का प्रयास करें। और क्योंकि हमारे पास यहाँ पे ऐसा बन रहा है कि दो पद का योगफल और उसका हम वर्ग ले रहे हैं तो यहाँ पे हम एक सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे और वो सर्वसमिका ये है कि a plus बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus B square plus two A B. आप a square plus two A B plus B square भी कह सकते हैं, एक ही बात है। तो चलिए आइए यहाँ पे इसको कर देते हैं। तो पहला पद हमारे पास जो यहाँ पे a के लिए है वो हो जाएगा a square cos square x, फिर दूसरे पद का वर्ग ले लें b square sine square x, फिर इन दोनों पदों का गुणनफल और दो से उसका गुणनफल तो two a b cos x और साइन एक्स। फिर अगर हम दूसरे पद की बात करें यहाँ पे तो उसका भी हमें पूर्ण वर्ग मिल रहा है। तो पहला पद था माइनस ए साइन एक्स और इसका अगर हम पूर्ण वर्ग लेंगे तो a square sine square x ही आ जाएगा। दूसरा पद था हमारे पास बी कॉस एक्स और उसका अगर हम पूर्ण वर्ग लेंगे तो फिर से हमारे पास b square cos square x ही आ जाएगा। और अब हमें इन दोनों पदों का गुणनफल माइनस टू से लेना है तो वो minus two a b sine x cos x हो जाएगा। और अब हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पद और ये पद जो है वो समान ही है, मगर चिन्ह विपरीत होने की वजह से एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। और यहाँ पे अब हम देखते हैं कि क्या हम कुछ उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप अगर ए स्क्वायर को उभयनिष्ठ निकालें तो जो पद हमें बचे हुए मिल रहे हैं वो हो जाएंगे cos square x plus sine square x. और अगर हम अब अपने बचे हुए पदों पे ध्यान दें तो अगर हम उन दोनों पदों में से बी स्क्वायर उभयनिष्ठ निकाल लें तो फिर से हमें मिल जाएगा sine square x plus cos square x. और त्रिकोणमिति की एक सर्वसमिका से हमें ये बात पता है कि किसी एक कोण के लिए साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स का मान जो है वो एक होता है। तो आइए हम इस मान को एक रख दें और इस मान को एक रख दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वर्गमूल ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के योगफल का। तो दी गई जो दो बिंदु हैं उनके बीच की जो दूरी है वो आ जाएगी वर्गमूल ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के योगफल के बराबर। चलिए आइए एक और प्रश्न देखते हैं। एक बिंदु के कॉमा जीरो दो बिंदुओं आर और क्यू को जोड़ने वाली रेखा को वन इज टू टू के अनुपात में विभाजित करती है, के का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें यहाँ पे एक बिंदु के दी गई है और वो एक बिंदु P दी गई है, सॉरी, और उसके हमें निर्देशांक के कॉमा जीरो दिए गए हैं। और ये दो बिंदुओं आर और आर के निर्देशांक हैं टू कॉमा माइनस टू और क्यू के निर्देशांक हैं माइनस सेवन कॉमा फोर। इसको जोड़ने वाली रेखा को किस अनुपात में बांट रहा है, एक और दो के अनुपात में। और आपसे पूछा गया है कि k का मान ज्ञात कीजिए। तो k का मान हमें यहाँ पे ज्ञात करना है और क्योंकि यहाँ पे k जो है हमारे पास x निर्देशांक है तो मैं सिर्फ x निर्देशांक के लिए ही समीकरण करूंगी। और ऐसे अगर किसी बिंदु का हम x निर्देशांक निकालते हैं तो वो क्या हो जाता है, अगर यहाँ पे हम ये कहें कि अनुपात m is to n है तो हमें क्या करना होगा? M को x2 से हम गुणनफल करें और n को हम x1 से गुणनफल करें और फिर हम इसको भाग दे दें दोनों के योगफल से। तो अब चलिए यहाँ पे हम इस दिए गए प्रश्न के लिए जो भी मान है वो रख देते हैं। तो P का जो x निर्देशांक वो है k, उसके बाद में m का मान है एक, x2 का मान है माइनस सात, फिर हमारे पास n का मान है दो, x1 का मान भी दो है और हमें भाग देना है एक प्लस दो से। और चलिए आइए अब इसे हल करते हैं तो ये आ जाएगा माइनस सात प्लस चार बटे तीन, ये हो जाएगा माइनस तीन बटे तीन और जो कि होगा माइनस एक। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो ये बिंदु है उसका x निर्देशांक जो कि यहाँ पे k था उसका मान माइनस एक आ गया। चलिए आइए एक और प्रश्न हल करें। यदि बिंदु C दो बिंदुओं A और B को जोड़ने वाली रेखा को थ्री टू फोर के अनुपात में विभाजित करती है तो x और y का मान ज्ञात कीजिए। तो ये प्रश्न बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे आपको दोनों ही निर्देशांक पूछे गए हैं और किसके जो रेखा के सिरे हैं उसके एक सिरे का। तो अभी तक हम जो प्रश्न कर रहे थे उसमें हमारे पास जो बिंदु विभाजित कर रही थी उसके निर्देशांक जो थे वो चरपद में थे, मगर यहाँ पे हमारे पास एक रेखा का सिरा ही जो है वो चरपद है। तो चलिए आइए देखते हैं कि हम इसे कैसे हल करेंगे। एक बार हम यहाँ पे सी बिंदु को भी लिख लें और इसके निर्देशांक को भी लिख लें। तो इसके निर्देशांक हैं नाइन कॉमा वन और हमें यहाँ पे अनुपात भी दे दिया गया है तीन और चार। तो हम इसको हल कैसे करेंगे ये मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे भी हम विभाजन सूत्र का ही प्रयोग करेंगे और C के जो निर्देशांक हैं उनको हम लिख लेंगे। और C के निर्देशांकों के लिए हमारे पास अगर हम इसको m और n का अनुपात कह लें और पहले वाले जो इस बिंदु है उसके निर्देशांक को x1 y1 कह लें और दूसरे वाले बिंदु के जो निर्देशांक हैं वो तो xy हैं, तो यहाँ पे हमारे पास जो सूत्र है वो किस रूप में आ जाएगा कि mx plus n x one बटे m प्लस एन और y निर्देशांक आ जाएगा m y plus n y one बटे m प्लस एन। तो चलिए आइए अब हम इस सूत्र में हमारे पास जो भी मान है उनको एक बार परस्पर रखें।
तो अगर हम सी एक्स की बात करते हैं तो बिंदु सी का एक्स निर्देशांक क्या है? नौ। और ये बराबर हो गया तीन और उसका गुणनफल x से, तीन का गुणनफल x से और चार का गुणनफल दो से और इनका योगफल और हम इसको विभाजित करेंगे सात से। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि अगर हम पूरे ही समीकरण में सात से गुणनफल कर दें तो नौ गुना सात बराबर तीन एक्स और आठ का योगफल और यहाँ पे हमें ये तिरसठ मिल गया। अगर हम इस पूरे ही समीकरण में आठ घटा दें तो ये आ जाएगा और फिर हमारे पास आ जाएगा पचपन बराबर तीन एक्स, जो कि हमें देगा कि x का मान कितना है पचपन बटे तीन। चलिए आइए अब हम एक बार y निर्देशांक के लिए काम करते हैं और अगर हम जो ये बिंदु है उसके y निर्देशांक पे ध्यान दें तो वो हमें कितना दिया गया है माइनस एक। तो माइनस एक बराबर क्या हो जाएगा, फिर से हम यहाँ पे वज्र गुणन करेंगे तो तीन के साथ में y, फिर चार के साथ में पांच का गुणनफल और फिर इनका योगफल हम लेकर के विभाजित करेंगे दोनों अनुपात के योगफल से, जो कि सात हो जाएगा। अब अगर हम पूरे ही समीकरण में सात को गुणनफल कर लें तो माइनस सात बराबर आ गया तीन वाई और ये बीस, और अगर हम यहाँ पे पूरे ही समीकरण में बीस जो है वो घटा दें तो माइनस सत्ताईस बराबर तीन वाई आ जाएगा, और अगर पूरे समीकरण को तीन से भाग दें तो माइनस नौ बराबर वाई आ जाएगा। तो इस प्रकार से हमारे एक रेखा के जो सिरे थे जिसके निर्देशांक x और y थे जिस बिंदु के, वो हमें कितने मिल गए पचपन बटे तीन और माइनस नौ। और यहाँ पे भी हमने जो सूत्र इस्तेमाल किया वो विभाजन सूत्र ही था। मुझे आशा है कि मैंने इस पूरे ही वीडियो में आपको जो भी प्रश्नों के हल करना सिखाए आपको अच्छे से समझ आए होंगे।